Hello and welcome to another session of English with RJ. ये हमारा पार्ट है Tense का थर्ड पार्ट जो कि हम लोग देखने जा रहे हैं। लास्ट सेशंस में हम लोगों ने सीखा था simple present, simple past, simple future part one में, present continuous, past continuous, future continuous part two में, और आज के दिन हम लोग सीखने जा रहे हैं present perfect, past perfect, future perfect part three में। सबसे पहले हम देखते हैं Present Perfect Tense का हिंदी में आइडेंटिफिकेशन क्या होता है। तो जब हिंदी वाले वाक्य के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, दिया है, ली है, दी है, की है, आए, तो वो होता है हमारा Present Perfect Tense का सेंटेंस। सबसे पहले हम देखते हैं formula. ये होता है सब्जेक्ट, कर्ता, प्लस हेल्पिंग वर्ब जो कि है यहाँ पे हैज़ या हैव, प्लस वर्ब का तीसरा रूप, थर्ड फॉर्म, जिसे हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी बोलते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट आता है हमारा जो कि होता है कारक। देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स और समझते हैं इसे। राम स्कूल जा चुका है। Ram has gone to school. मैंने उससे एक किताब दी है। I have given him a book. यहाँ पे आप देखेंगे तो हमारा हेल्पिंग वर्ब दो है, हैज़ एंड हैव। तो चलिए देखते हैं हैज़ का यूज़ कौन से सब्जेक्ट के साथ होता है। He, she, it and name के साथ होता है हैज़ का यूज़। तो जैसे कि राम एक नाम है या कोई भी आप नाम ले सकते हैं, उसके साथ हैज़ का ही यूज़ होगा। हैव का यूज़ होता है I, we, you, they plural number के साथ। और एग्जाम्पल्स देखते हैं। उसने अपना होमवर्क पूरा कर लिया है। He has finished his homework. उसने अपना होमवर्क पूरा नहीं किया है। He has not finished his homework. क्या उसने अपना होमवर्क पूरा कर लिया है? Has he finished his homework. क्या उसने अपना होमवर्क पूरा नहीं किया है? Has he not finished his homework. उसने अपना होमवर्क कब पूरा किया है? When has he finished his homework. अब देखते हैं Past Perfect Tense. तो Past Perfect Tense का आइडेंटिफिकेशन होता है जब भी वाक्य के अंत में चुका था, चुकी थे, चुके थे, ली थी, दी थी, की थे, ली था, आए, तो ये होता है आइडेंटिफिकेशन Past Perfect Tense का। इसका formula होता है सब्जेक्ट प्लस हैड, जो कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म जिसे हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी बोलते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखते हैं। राम स्कूल जा चुका था। Ram had gone to school. मैंने उसे किताब दी थी। I had given him a book.
वह पार्टी से पहले उनसे मिली थी। She had met them before the party. वह पार्टी से पहले उनसे नहीं मिली थी। She had not met them before the party. क्या वह उनसे पार्टी से पहले मिली थी? Had she met them before the party. क्या वह पार्टी से पहले उनसे नहीं मिली थी? Had she not met them before the party. Party से पहले वह उनसे क्यों मिली थी? Why had she met them before the party. इसी के साथ हमारा पास्ट परफेक्ट ख़त्म होता है और हम देखते हैं आगे बढ़ते हुए Future Perfect Tense को। तो सबसे पहले देखते हैं इसका हिंदी में आइडेंटिफिकेशन। तो जब भी हिंदी वाले वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, होगा, होगी, आए, तो वो आइडेंटिफिकेशन होता है Future Perfect Tense का। अब हम देखते हैं इसका formula, जो कि होता है सब्जेक्ट कर्ता plus will have. Will have यहाँ पे फ्यूचर परफेक्ट का हेल्पिंग वर्ब है, प्लस वर्ब का third form plus object. Example देखते हैं। उसने खाना बना लिया होगा। She will have cooked the dinner. उसने खाना नहीं बनाया होगा। She will not have cooked the dinner. क्या उसने रात का खाना पकाया होगा? Will she have cooked the dinner. क्या उसने रात का खाना नहीं बनाया होगा? Will she not have cooked dinner. उसने खाना क्यों बनाया होगा? Why will she have cooked dinner. तो आज के क्लास में हम लोगों ने present perfect, past perfect, future perfect तीन Tense देखे, इनका हिंदी में आइडेंटिफिकेशन देखा और formula देखा। ये आगे मैं कुछ सेंटेंस दे रही हूँ आपको, आपको आइडेंटिफाई करना है ये सेंटेंस कौन से Tense में है। एंड इसी के साथ हमारा perfect aspect of present tense, past tense and future tense का ख़त्म होता है। नेक्स्ट सेशन में हम मिलेंगे और बात करेंगे परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense के लिए। तब तक के लिए bye and happy learning to you all.